नमस्कार, न्यूज़ नेशन पर चैंपियंस की जंग देख रहे हैं आप। मैं आपके साथ अखिल गुप्ता, ईशा नेगी मेरे साथ हैं और ipl 2024 में सुपर संडे को दो बड़े मुकाबले खेले जाएंगे, जहां पर टूर्नामेंट के तिरपनवें मैच में CSK का सामना होगा पंजाब किंग्स से और ये मुकाबला खेला जाएगा पंजाब के नए होम ग्राउंड यानी कि धर्मशाला के H P A, H P C A cricket stadium में। खूबसूरत स्टेडियम है। तो इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि चेन्नई और पंजाब को ऐसे कौन से वो तीन काम करने पड़ेंगे कि वो टीमें ये मैच जीत सकें। साथ ही इस मैच का एक्सपेक्टर कौन होने वाला है, पूरी प्रीव्यू की बात करेंगे। CSK का पलड़ा भारी है या फिर पंजाब का पलड़ा भारी है। लेकिन सबसे पहले ईशा से जानते हैं कि ईशा, आपको क्या लगता है इस मैच के लिए फेवरेट कौन है?
हम्म। देखिए, मुझे तो लग रहा है क्योंकि पंजाब के लिए भी ये मैच जो है काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। वही चेन्नई की बात करें तो चेन्नई ने पंजाब के साथ मैच हार के ना थोड़ा सा फंस गया है उनका ये मुकाबला, तो कहीं ना कहीं CSK के लिए बहुत ज़रूरी है मुकाबला हो जाता है क्योंकि ज़रूरी है उन्हें ये मैच जीतना अगर प्लेऑफ में जाना है। तो मुझे लगता है कि CSK जो है एक हंड्रेड परसेंट अपना प्रदर्शन देगी और कहीं ना कहीं अब जब दो खिलाड़ी इसमें जुड़ रहे हैं, आप सभी को बता दें कि मथीशा तीक्षणा और साथ ही अगर यहाँ पे बात करें पाथिराना की, तो दोनों खिलाड़ी जब CSK में जुड़ेंगे तो कहीं ना कहीं एक स्ट्रेंथ बढ़ेगी जो है बॉलिंग में और CSK को मजबूती मिलेगी। तो मुझे लगता है कि आज CSK थोड़ा सा भारी लग रही है।
CSK भारी लग रही है, लेकिन पंजाब ने लगातार पांच मुकाबले जीते हैं CSK के खिलाफ।
हम्म हम्म
ये टीम लगातार जीतती आ रही है। 2021 में आखिरी बार CSK ने पंजाब को किसी मुकाबले में हराया था।
हम्म
उसके बाद चाहे मोहाली में मैच हुआ हो, चाहे चेपॉक में हुआ, धर्मशाला में हुआ, हर बार चेन्नई को मुंह की खानी पड़ी। पिछले मैच में भी एक तरफा मुकाबले में पंजाब मैच जीत गया था। ऐसे में अभी भी पंजाब के पास एक चांस तो है कि वो प्लेऑफ में पहुंच सकते हैं।
बिल्कुल, देखिए चांस तो बिल्कुल है, लेकिन मुझे लगता है ना CSK एक ऐसी टीम है, महेंद्र सिंह धोनी इस टीम में, ऋतुराज गायकवाड़ की कप्तानी में हालांकि टीम खेल रही है, लेकिन मुझे लगता है कि CSK अपना हंड्रेड परसेंट देगी क्योंकि वो ज़रूरी है CSK के लिए भी, क्योंकि कहीं ना कहीं टीम जो है वो काफ़ी बैलेंस टीम है, लेकिन अभी कुछ तरीके से थोड़ी सी ढीली नजर आ रही है। तो मुझे लगता है कि CSK यहाँ पे प्रदर्शन अपना अच्छा देगी और पंजाब को यहाँ पे हराएगी, क्योंकि पंजाब उस तरीके की टीम नहीं लग रही है। मतलब CSK कहाँ पांचवें नंबर पर, वहीं अगर हम पंजाब की बात करें तो पंजाब आठ पॉइंट्स उनके पास है और सातवें नंबर पर जो है पॉइंट्स टेबल पे है। तो मुझे लगता है कि पंजाब से आगे CSK है, तो CSK प्लेऑफ में जाने के लिए सब कुछ करने वाली है।
भाई आपने लाल पहना था तो मुझे लगा कि आज आप पंजाब किंग्स को सपोर्ट करेंगे। खैर, हम आपको बताएंगे इस वीडियो में कि CSK की संभावित प्लेइंग इलेवन क्या हो सकती है, उस पर भी एक नज़र डालेंगे। CSK की पॉसिबल प्लेइंग इलेवन क्या होने वाले है, क्योंकि मुस्तफिजुर रहमान वापस जा चुके हैं, जिम्बाब्वे सीरीज खेलेंगे। उसके अलावा तीक्षाना भी वापस वीज़ा के लिए गए हुए हैं। संभावित प्लेइंग इलेवन की बात करें, ऋतुराज गायकवाड़ कैप्टन होंगे, Ajinkya Rahane, Daryl Mitchell, Shivam Dube, Ravindra Jadeja, MS Dhoni wicket keeper, Moeen Ali, Shardul Thakur, Tushar Deshpande, Richard Gleeson और महेश तीक्षाना। इस प्लेइंग इलेवन में पथिराना नहीं है, हो सकता है कि तीक्षाना को मैच खेलने का मौका मिले। साथ ही दीपक चाहर भी इंजर्ड है।
ईशा, दीपक चार की इंजरी, मतलब जो रिपोर्ट्स आ रही हैं कि वो पूरा आईपीएल मिस कर सकते हैं, समझ नहीं आता मुझको ये प्लेयर इंजरी के लिए खेलता है या इंजरी इसको मतलब क्या एक अलग ही नाता है इनका इंजरी के साथ।
बिल्कुल बिल्कुल, ना सिर्फ ये वाला साल बल्कि आप अगर पिछले साल की भी बात करें तो कुछ ऐसा ही हुआ था दीपक चहर के साथ। और यही जो थोड़ा सा खेलते हैं, अच्छा खेलते हैं और जब टीम को लगता है कि इनकी ज़रूरत है तो तब इंजरी जो है इनको हो जाती है और इंजर्ड ही हो जाते हैं और टीम से बाहर ही चले जाते हैं।
हम्म
जब टीम को बेहद ज़रूरी है, बेहद ज़रूरी है ये खिलाड़ी, लेकिन अब ये खिलाड़ी अगर टीम में नहीं शामिल होगा तो मुझे लगता है अखिल जी कि कहीं ना कहीं टीम थोड़ी सी हल्की यहाँ पे नजर आएगी। लेकिन टीम को मजबूती कैसे मिलेगी, आपको क्या लगता है अखिल जी? क्योंकि कहीं ना कहीं आप अगर गेंदबाजी देखेंगे CSK की तो थोड़ी सी गेंदबाजी हल्की लग रही है यहाँ पे।
गेंदबाजी हल्की लग रही है क्योंकि रविंद्र जडेजा का परफॉर्मेंस उस तरीके से देखने को नहीं मिला और खासतौर पे जब जडेजा चेपॉक के बाहर बॉलिंग करते हैं वो बेअसर साबित होते हैं, स्पिन उनकी हो नहीं रही है उस तरीके से।
हम्म हम्म
स्ट्राइक रेट नंबर चार पे भी आ रहे हैं, पाँच पे भी आ रहे हैं, फिनिशर के रोल में भी आ चुके हैं। स्ट्राइक रेट उनका 118 से ऊपर ही नहीं बढ़ रहा था, यानी कि CSK के पास कई सारी कमियां हैं। गेंदबाजी उनकी अच्छी हो नहीं रही है। जो अच्छे गेंदबाज थे पथिराना, मुस्तफिजुर रहमान, वो इस मैच में खेलेंगे नहीं। संभावना ऐसी है कि वो पथिराना इस मैच में भी नहीं खेलने वाले हैं, रहमान वापस जा चुके हैं। उसके अलावा अजिंक्य रहाणे की फॉर्म पिछले नौ पारियों में केवल एक सौ निन्यानवे रन, एक भी आप सेंचुरी नहीं है।
बिल्कुल
नंबर तीन से ओपन करा के देख लिया, ओपन से नंबर तीन पे भी शिफ्ट कर लिया। टॉप ऑर्डर में लगातार उनकी बैटिंग को शफल किया जा रहा है, लेकिन फॉर्म नहीं आ रही है।
बिल्कुल, तो यहाँ CSK के लिए यही जो है कहीं ना कहीं मुश्किल घड़ी है, अभी थोड़ी सी बीत रही है क्योंकि इंजर्ड एक खिलाड़ी हो गया और जब इंजर्ड हो गया तो CSK के लिए बड़ी परेशानी हो गई है। और मैच जो है ना प्लेऑफ में अगर आपको पहुंचना है तो ये मैचेस जीतना आपके लिए बेहद ज़रूरी हो जाता है CSK के लिए। और पंजाब की अखिल जी यहाँ पे बात कर लें तो आपको क्या लगता है कि पंजाब या CSK आज के मुकाबले में कौन जीतने वाला है?
पलटा तो मुझे पंजाब का भारी नजर आया। भले ही पॉइंट टेबल में CSK की टीम ऊपर नजर आ रही है, CSK की टीम स्टेबल है, लेकिन पंजाब ने जिस तरीके से पिछले दो मुकाबले खेले हैं, चेन्नई को चेन्नई में हराया, केकेआर को केकेआर के घर पे हराया, दो सौ बासठ रन चेस कर दिए, मतलब इतिहास रच दिया।
बिल्कुल।
आज तक कभी इतना बड़ा चेज हुआ नहीं था। तो ये टीम में कॉन्फिडेंस नजर आ रहा है। खासतौर पर इस टीम का बैटिंग ऑर्डर भी सुधरा है। ईशा, अब लगातार बात कर रहे थे कि शशांक सिंह, ashutosh sharma इनको ऊपर क्यों नहीं भेज रहे, sam curran इनको ऊपर बल्लेबाजी करने का मौका क्यों नहीं मिल रहा, लेकिन अब इस टीम में बहुत कुछ सुधरा है। प्रभसिमरन सिंह अच्छी लय में बल्लेबाजी कर रहे हैं, जॉनी बेस्टो का एक हंड्रेड आ चुका है, ashutosh sharma नंबर तीन पे खेल रहे हैं, फिर शशांक सिंह खेल रहे हैं, फिर jitesh sharma आ रहे हैं, sam curran आ रहे हैं। इस टीम के बल्लेबाजी ऑर्डर वाकई में सुधरा है। हालांकि इस टीम के लिए चिंता का विषय इनकी death bowling. Kagiso Rabada wicket ले रहे हैं, अर्शदीप विकेट ले रहे हैं, राहुल चहर विकेट ले रहे हैं, हर्षल पटेल पर्पल पटेल वापस बनकर आए हैं, लेकिन इस टीम का अठारहवां, उन्नीस, बीसवां ओवर लगातार खराब जाता है, लगातार ये गेंदबाज पिटते हैं।
बिल्कुल।
उस पर क्या करें गेंदबाज?
देखिए, गेंदबाजों को सबसे पहले तो प्रेशर नहीं लेना है। तो मुझे ये लग रहा है कि जो गेंदबाज है ना वो कहीं ना कहीं प्रेशर एक तरीके से ले रहे हैं डेथ ओवर्स में, जिसकी वजह से उस तरीके की गेंदबाजी नहीं निकलकर सामने आ रही है। तो मुझे लगता है कि जो गेंदबाज है पंजाब के, आपने जैसे कहा कि सब कुछ अच्छा है, लेकिन जो गे-, गेंदबाजी है, जो डेथ ओवर्स के जो गेंदबाज है वो थोड़ा सा प्रेशर ले रहे हैं, जिसकी वजह से उस तरीके की गेंदबाजी बॉलिंग जो है नजर नहीं आ रही है। अखिल जी।
अच्छा, क्या काम, ऐसे तीन काम करने पड़ेंगे चेन्नई को, क्योंकि चेन्नई पिछला मैच हारा है, पंजाब से ही आ रहा है और पांच मैच पंजाब से लगातार ये टीम हार चुकी है।
हम्म हम्म
ऐसे कौन से तीन काम टीम को करने पड़ेंगे कि ये पंजाब को हरा पाए और फिर से एक बार प्लेऑफ का दावा अपना ठोक दें?
देखिए, सबसे पहले तो ये बड़ी बात होगी कि आपको गेंदबाजी सबसे अच्छी करनी होगी। गेंदबाजी एक जान होती है टीम की और अगर आपने गेंदबाजी अच्छी नहीं की तो फिर आप मैच हार जाएंगे। तो मुझे लगता है कि CSK की जो एक वीकनेस है या फिर हम कहें कि एक जो कमज़ोर कड़ी है वो यही है कि गेंदबाजी थोड़ी सी ठीक नहीं चल रही है। बाकी हम बल्लेबाजों की बात करें तो ऋतुराज गायकवाड़ से आज उम्मीदें होने वाली है अखिल जी की ऋतुराज गायकवाड़ का बल्ला चले और शानदार पारी उनके बल्ले से निकले। तो कहीं ना कहीं आपकी फील्डिंग भी अच्छी होनी चाहिए। अगर आपने कैचेस भी छोड़े तो मैं होता है ना कि एक अब कहावत भी जो है कि कैच छोड़ो मैच छोड़ो, तो वही जो है अब देखने को अगर मिल सकता है अगर आपकी फील्डिंग भी अच्छी नहीं हुई और गेंदबाजी भी अच्छी नहीं हुई।
मैच पर वाकई में देखने को मिलेगा।
हम्म
फील्डिंग भी अच्छी नहीं हुई, गेंदबाजी भी अच्छी नहीं हुई, तो आप कैसे मैच जीतेंगे? आ, कहते हैं ना कि साबुन की टिकिया, उस तरीके की बॉलिंग देखने को मिली थी CSK की चेपॉक में।
हम्म
ड्यू इतना ज़्यादा देखने को मिला था, हालांकि धर्मशाला में इस तरह की चीज़ें शायद बहुत कम देखने को मिले। मैच में बारिश की आशंका भी है, यानी कि जो भी कैप्टन टॉस जीतेगा वो हो सकता है कि पहले बॉलिंग करना प्रेफर करे, क्योंकि टारगेट चेज करने, क्योंकि डीएलएस मेथड कहीं ना कहीं इस मैच में अगर लागू होता है तो आप टारगेट का पीछा करना ज़्यादा पसंद करेंगे, तेज़ी से रन मारना पसंद करेंगे।
बिल्कुल।
हालांकि ऋतुराज गायकवाड़ की फॉर्म वाकई में आउटस्टैंडिंग है, पाँच सौ अधिक रन बना चुके हैं, ऑरेंज कैप की रेस में है। लगता है आपको टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप की टीम में होना चाहिए था?
देखिए, होना चाहिए था, लेकिन बहुत नाराज़गी है उनके फैंस को भी कि क्यों आखिर ऋतुराज गायकवाड़ उस टीम में नहीं है। तो कहीं ना कहीं मुझे भी नाराज़गी है क्योंकि जिस तरीके का फॉर्म नजर आ रहा है ऋतुराज गायकवाड़ का, जाहिर सी बात है कि इनको होना चाहिए था, लेकिन कोई बात नहीं, अब आगे मिलेगा, बिल्कुल और मौके मिलेंगे क्योंकि अभी उम्र भी कम है और कोई बात नहीं, एक्सपीरियंस भी अब अभी आपको और लेना है।
और मौके मिलेंगे।
तो मुझे लगता है कि ऋतुराज गायकवाड़ आप ऐसा ही प्रदर्शन दिखाते रहें और आपको मौका बहुत जल्द मिलेगा अखिल जी।
बिल्कुल, इस बात में कोई दो राय नहीं है, मौका बहुत मिलेगा। 2026 का वर्ल्ड कप भी है, 2025 में चैंपियंस ट्रॉफी भी है और अभी तो युवा हैं, एज उनके साथ है, यानी कि मौके बहुत मिलने वाले हैं।
हम्म बिल्कुल।
वैसे ईशा, इस मैच का एक्सपेक्टर कौन होने वाला है CSK और पंजाब दोनों टीमों की ओर से?
देखिए, CSK की बात करूं तो मुझे ऋतुराज गायकवाड़ की मैं बार बार बात कर रही हूं अखिल जी, क्योंकि ऋतुराज गायकवाड़ से वो उम्मीद नजर आ रही है, वो पॉजिटिविटी नजर आ रही है। तो मुझे लगता है कि CSK की तरफ से मैं ऋतुराज गायकवाड़ के साथ जाऊंगी। वहीं अगर आप पंजाब की बात करें तो जॉनी बेयरस्टो से डर है आज CSK को। जॉनी बेयरस्टो को अगर आपने जल्द से जल्द पवेलियन वापस भेज दिया तो मुझे लगता है कि CSK थोड़ा सा जीत जो है ला सकती है अपने जो है मैच में। तो मुझे लगता है कि जॉनी बेयरस्टो को सबसे पहले आपको आउट करना होगा और ऋतुराज गायकवाड़ की वो शानदार पारी हमें जो है देखने को मिल सकती है आज।
और वैसे मुझे लगता है कि CSK की तरफ से मैं कहूँगा ms dhoni, क्योंकि डेथ ओवर में जिस तरीके से आके वो तूफानी बल्लेबाजी कर रहे हैं, 230 का स्ट्राइक रेट है और आठ पारियों में सात पारियों में वो बंदा नॉट आउट रहा है।
हम्म बिल्कुल।
पिछली बार भी आखिरी गेंद पर आउट हुए थे, रन आउट हुए थे। तो मेरी तरफ से CSK की ओर से रहेंगे ms dhoni और पंजाब की तरफ से मैं चुनूंगा उनके part time captain Sam Curran को। बारह विकेट लिए हैं, एक सौ अस्सी रन बनाए हैं और पिछले कुछ मैचेस से वो बॉल को अच्छे से स्ट्राइक भी कर रहे हैं, मैच फिनिश भी कर रहे हैं। तो मुझे लगता है कि पंजाब की ओर से sam curran इस भूमिका को अच्छे से निभा सकते हैं। पंजाब की प्लेइंग इलेवन भी आपको दिखाएंगे, पंजाब की संभावित प्लेइंग इलेवन क्या हो सकती है उस पर भी एक नज़र डालेंगे। जल्दी आपकी स्क्रीन पर पंजाब की पॉसिबल प्लेइंग इलेवन भी हम दिखाएंगे। वैसे इस मैच के लिए मुझे लगता है कि पंजाब का पलड़ा थोड़ा बहुत भारी नजर आता है। पंजाब की संभावित playing eleven Prabhsimran Singh, Jonny Bairstow wicket keeper, Rilee Rossouw, Shashank Singh, Sam Curran captain, Jitesh Sharma, Ashutosh Sharma, Harpreet Brar, Harshal Patel, Kagiso Rabada और arshdeep singh. ये पंजाब की पॉसिबल प्लेइंग इलेवन हो सकती है।
फाइनल क्वेश्चन ईशा, कौन जीत रहा है मैच?
हम्म। देखिए, मैंने शुरुआत में बोल दिया कि CSK जीत रही है क्योंकि CSK आज पूरा जोर लगाने वाली है। ठीक है, पंजाब भी कम नहीं है, पंजाब भी पूरी कोशिश करेगी, लेकिन CSK के लिए ज़रूरी हो जाता है मैच, ms dhoni के लिए भी ज़रूरी हो जाता है। तो मुझे लग रहा है कि CSK आज थोड़ा सा CSK का पलड़ा भारी है। अखिल जी, आपको क्या लगता है?
जैसे हर पीली चीज़ सोना नहीं होती, वैसे हर लाल कपड़ा पहनने वाला पंजाब का सपोर्टर नहीं होता, ये बात आज मुझे पता चल गई।
बिल्कुल।
खैर मुझे फिर भी मुझे लग रहा है कि इस मैच में पंजाब का ही पलड़ा थोड़ा भारी नजर आ रहा है। अब यार आपने चेन्नई लिया है तो मुझे पंजाब लेना ही पड़ेगा।
आज पिछली बार देखिए जीती ना पंजाब जीते, तो मुझे लग रहा है कि वो बदला, वो रिवेंज लेते हुए CSK की टीम जो है नजर आने वाली है आज।
और पिछले दो मैचेस नहीं, पिछले दो मैचेस इस तरीके से पंजाब ने खेले हैं, दो सौ बासठ चेस करना, फिर चेपॉक को चेन्नई को चेपॉक में हराना, ये वाकई में बहुत बड़ा टेढ़ी खीर जैसा है। उस तरीके के नाम इम्पॉसिबल काम इस टीम ने पॉसिबल करके दिखाए, तो मुझे लगता है कि पंजाब का पलड़ा भारी होने वाला है। आप भी कमेंट करके बताइए CSK वर्सेस PBKS कौन सी टीम IPL 2024 का तिरपनवा जो मुकाबला है कौन जीतेगी, क्या CSK जीतेगी, पंजाब जीतेगी? कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर दें। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कमेंट शेयर करना ना भूलें।